नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa हेल्थ चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, मैं आज एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि जितने भी मेरे भाई बहन या जो भी Slip Disc के से परेशान हैं, जिनको L four L five S one से संबंधित जो भी दिक्कत है उसके बारे में बात करना चाहता हूँ और कुछ आपके लिए नुस्खे भी बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, सबसे पहले जो मैं मुख्य बात कहना चाहता हूँ वो क्या है कि पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि L four L five S one कहते किसे हैं और ये किन अंगों से रिलेटेड होते हैं और फिर किन बीमारियों को उत्पन्न करते हैं, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और बहुत सारे मैंने ऐसे लोग देखे हैं अपने नज़दीक के गांव में या जो भी हैं, अगर उनको कमर दर्द हो जाती है तो एकदम से घबरा जाते हैं कि कहीं हमें डिस्क प्रॉब्लम तो नहीं हो गई। दोस्तों, डिस्क प्रॉब्लम जो है या जो आपका L four L five S one की जो दिक्कत है वो होती क्यों है, पहले इस वजह से चलता हूँ और बाद में आपको बताता हूँ कि L four L five या एस वन जो है किन अंगों से संबंध रखती है और ये किन बीमारियों को उत्पन्न करती है, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले मुख्य बात कि ये जो जितनी भी हमें जैसे आपका L four L five की समस्या है, ये क्यों होती है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। आपके मन में डर बैठ चुका है कि बीमारी लग गई अब जाएगी नहीं। तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये दो ही चीज़ों का कारण होता है। जैसे अगर इसको हम अपने लिहाज से बताएं कि हमारे एक बॉडी का जो डिसऑर्डर है, यानी कि इसको हम एक बॉडी का डिसऑर्डर सिस्टम भी कह सकते हैं, और दूसरा उस डिसऑर्डर को और ज़्यादा बढ़ावा दे देना कि उसमें हम फिर उसके अनुरूप जो है उसके अनुसार जो है हमारा खाना पीना नहीं होता। आप लोग क्या क्या खाते हैं मैं मुझे पूरा पता है, मैं तकरीबन सभी लोगों से डील करता रहता हूँ। <clears throat> तो सबसे पहले ये जो एल फाइव और L sorry L four L five S one की समस्या होती है वो होती क्यों है? जिन लोगों को जो बात होता है वो कुपित हो जाता है हमारे शरीर के अंदर, तो जैसे कोई बाल्टी उठा रहा है, कुछ झटका लग रहा है तो एकदम से उनका जो स्पाइन में या मणकों में दिक्कत आ जाती है, तो उसकी वजह से बात के कारण होता है सारा। और दूसरा कारण होता है हमारी जो कमजोरी है। हमारे शरीर में जो पहले लोग थे, जो बुज़ुर्ग लोग थे, अगर किसी को कमर में दर्द रहती थी तो नारियल तो सूखा नारियल तो आप सभी जानते हैं, सूखे नारियल को खाते थे और उसी से वो ठीक हो जाते थे। <clears throat> मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से कि बहुत सारी ऐसी लेडीज़ हैं जिनकी उम्र 25 से 30 साल या 35 साल के भीतर भीतर है, अगर उनको अनिशियल स्टेज में कमर दर्द रहती है तो नारियल, सूखा नारियल जो है उसको खाना शुरू कर दीजिए। हमारी यहाँ तो उसको गरीगोला भी बोलते हैं, तो उसको खाना शुरू कर दीजिए। ये वीकनेस का भी एक कारण होता है और दूसरा जो वो चीज़ें जो है बढ़ती रहती हैं। अब अगली जो बात आती है कि ये मैंने आपको दो कारण बता दिए और इसके ऊपर जो परहेज़ है वो बहुत ज़रूरी है। <coughs> परहेज़ क्या करना है अपने कि एक तो उड़द की दाल, राजमा और जितनी भी खट्टी चीज़ें हैं आप उन चीज़ों का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। और सर्दियों में तो बिल्कुल ही ना करें, क्योंकि सर्दियों में जो वात रोग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता है। ये जितने भी हमारे शरीर में दर्दें हैं, जॉइंट पेन है, गठिया है, सर्वाइकल है या हमारे स्पाइन में दिक्कत है, वो वात के कारण होती है। तो सर्दियों में कम से कम इन चीज़ों का बिल्कुल आप प्रयोग ना करें ताकि आपके वात रोग को बढ़ावा ना मिले। अब इसके बाद चलता हूँ कि L five sorry L four L five S one ये होता क्या है और ये कहाँ कहाँ आपको दिक्कत पैदा करता है। तो एल फोर जो है वो हमारा जो कमर वाला हिस्सा होता है, निचले वाला, जो लंबर के मणके होते हैं, यानी कि हमारी रीढ़ की हड्डी के जो पांच मणके होते हैं कमर के पास जो होते हैं, कमर में जो होते हैं पांच मणके, तो पहले मणके को एल वन बोलते हैं, दूसरे को एल टू, तीसरे को एल थ्री, चौथे को एल फाइव और पांचवें मणके को कहते हैं एल फाइव। तो एल फोर और एल फाइव ये लंबर के चौथे और पांचवें मणके हैं। और जो एस वन होता है वो सैक्रम का पहला मणका होता है।
तो ये 24 मणके जो हैं हमारी बॉडी के अंदर, सात सर्वाइकल के, बारह थोरेसिक के और ये पाँच जो हैं लंबर के, ये 24 मणके जो हैं वो हमारी बॉडी के अंदर जैसे साइकिल की चेन घूमती है ऐसे ऐसे जैसे मर्जी मोड़ जाती है, तो उसी प्रकार हमारी हड्डी जो है वो साइकिल के रीढ़ की हड्डी के 24 जो मणके हैं वो साइकिल की तरह काम करते हैं। जैसे हम आगे झुक रहे हैं, पीछे झुक रहे हैं, इधर मुड़ रहे हैं, इधर मुड़ रहे हैं, ये साइकिल की चेन की तरह काम करती है। और अब चलता हूँ कि एल फोर जो है वो क्या दिक्कत पैदा करता है, कहाँ इसका प्रभावित क्षेत्र है। नंबर एक, प्रोस्टेट ग्लैंड, कमर से नीचे जितना भी स्नायु तंत्र है वो इसका क्षेत्र माना गया है। अब इससे क्या क्या बीमारियां होती हैं? अगर किसी का एल फोर डिस्टर्ब हो गया है, मणके में दिक्कत आ गई है, तो उसमें क्या होगा कि sciatica, रिंगण का दर्द जिसको बोलते हैं, sciatica प्रॉब्लम हो जाएगी। दूसरे नंबर पर आता है पेशाब में दिक्कत, खुल के पेशाब नहीं आना या स्वतः निकल जाना। दूसरा तीसरा कि जो हमारा जितनी भी पेशाब की तकलीफ़ें हैं वो इससे हो जाती हैं और कमर दर्द भी होता है। तो ये था एल फोर का मणके का मकसद। अब इसके बाद आता है L five. L four L five जो है दोस्तों, इसका क्षेत्र जो है टांगे, अंगूठे और तलबे, ये इसके क्षेत्र माने गए हैं। और इसके बाद जो इससे बीमारियां होती हैं वो क्या क्या होती हैं। और एल फाइव जो और एस वन जो है, ये बॉडी में अगर डिस्टर्ब हो जाते हैं, दिक्कत हो जाती है, तो ये हमारे मतलब किसी भी रोगी के लिए बड़ी तकलीफ़ दे होती है ये चीज़। तो इसका जो बीमारियां होती हैं, पैरों में खून का संचार नहीं होना और टखनों में दर्द होना, वहाँ सोजिश होना या टखने कमज़ोर पड़ जाना, हमारे पैर व तलवे इससे ठंडे रहते हैं, टांगें कमज़ोर पड़ जाती हैं और इससे टांगों में ऐंठन भी आती है। ये हमारे एल फाइव का ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और इसके बाद आता है एस वन। एस वन की जो क्षेत्र है वो है नितंब की हड्डियाँ, हिप बोन। अब एस वन क्या करता है, बीमारियाँ क्या क्या करता है, नितंब की हड्डियाँ जो है उनमें दर्द होती है और जितने भी यानी कि रोग ये हड्डियों के मैंने गिनाए, अगर ये एस वन ज़्यादा डिस्टर्ब होता है तो हमारी रीढ़ की हड्डी भी कई बार मुड़ना शुरू हो जाती है। जैसे आपने बहुत सारे लोग देखे होंगे कि कमर में दर्द है तो कई बार वो झुक जाते हैं या उनकी रीढ़ की हड्डी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। तो ये था इसका। अब इसका मैं एक मुख्य उपचार आपको, जैसे मैंने नारियल वाला बताया वो वीकनेस के लिए था, उपचार इस चीज़ के हज़ारों हैं, बहुत सारे नुस्खे हैं। अब ये चीज़ होती है कि बात को कम करने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं वो वातनाशक दवाइयाँ अधिक खाते हैं। तो वातनाशक आप जितनी अधिक दवाइयाँ खाते हैं उतना शरीर आपका कमज़ोर भी होता जाएगा। और उसके साथ साथ कई बार जो ताकत की जो चीज़ें हैं, जैसे मैंने गरी गोले का आपको बता दिया, ये भी ताकतवर चीज़ है, अखरोट है, ये इन चीज़ों को मेंटेन करके रखता है ताकि कि आपका जो शरीर का जो सूखने का कार्यक्रम है बंद हो जाए, यानी कि आपका शरीर जो है वो ना सूखे। अब बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो बहुत प्रभावशाली हैं, बहुत सारे ऐसे नुस्खे हैं बात को ठीक करने के लिए, बहुत सारे नुस्खे हैं। लेकिन आज मैं आपको एक छोटा सा नुस्खा बता दूंगा और एक मैं आपको मुद्रा बता देता हूँ। ये मुद्रा जो है ये वायु मुद्रा कहलाती है। वायु मुद्रा को कैसे लगाया जाता है, ये उंगली जो हमारी यहाँ अंगूठे की जड़ में दी जाती है और ऐसे मैं पोस्चर आप पोजीशन दे रहा हूँ इसकी, तो ऐसे आपने अपने घुटनों के ऊपर इसको रखना है। इसको आप अगर उठ बैठ नहीं सकते, ऐसे नहीं रखना है, मैंने जैसे मैंने सिर्फ बताने के लिए ऐसे किया, घुटनों के ऊपर उंगलियां आपकी सीधी होनी चाहिए, देख लीजिए। अब इसको आप आधा घंटा आधा घंटा सुबह, आधा घंटा शाम को, और सुबह का जो किया होता है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अगर आप पाँच सात मिनट करते हैं तो इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, आपको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। कोई भी मुद्रा है अगर उसका हम आधे घंटे से कम टाइम करते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। दोस्तों ये हमारे वायु को जो बात है उसको ठीक करता है बॉडी में। तो मैंने बहुत सारे ऐसे रोगी देखे हैं कि उनको जो ये चीज़ करवाई जाती है तो उनके घुटने का दर्द या दूसरी जो बीमारियां हैं बात से संबंधित, उनको फ़ायदा हुआ है। अगर फिर वो छोटी मोटी दवाई या किसी दवाई का, वातनाशक दवाई का इस्तेमाल करते हैं तो भी उनको आराम मिलता है। वातनाशक दवाइयों का मेरा कहने का मतलब ये था कि बहुत सारे घरों में या आम लोग जैसे मेथी दाने का बहुत ज़्यादा प्रयोग कर लेते हैं कमर दर्द में, तो इस तरह से आप इन चीज़ों का भी अधिक प्रयोग ना करें ताकि आपका जो शरीर का सूखने का काम है वो आ, मतलब रुक जाए, आपका शरीर भी नहीं सूखे, आपके शरीर में ताकत भी रहे और आपको ये जो बीमारी है वो भी जड़ से निकल जाए। और जैसा कि मैंने बताया कि खट्टे का आपने सर्दियों में परहेज रखना है, अगर बहुत ही मन कर जाता है तो गर्मियों में आप थोड़ा बहुत ले सकते हैं, अदरवाइज इसमें खट्टी चीज़ें, तली चीज़ें बिल्कुल अवॉइड हैं। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा अंत में कि आप इस मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।